हेलो बच्चों, आज हम लोग englishbalbharti std5th का lesson number 26 waterinthewell इसके question and answer study करेंगे। Question 1, find a word that has a similar meaning. तो इसी मीनिंग का दूसरा वर्ड हमको ढूंढना है। फर्स्ट सॉरी, तो सॉरी मीनिंग का दूसरा वर्ड क्या हो सकता है? पिटीफुल। सेकंड होल, होल का कंप्लीट। थर्ड हैप्पीली, हैप्पीली का जॉयफुली। फोर्थ अनफेयर, तो अनफेयर का सिमिलर मीनिंग का word unjust. Fifth remove, take away. Question 2, answer the following questions. First, what does a farmer need most for his fields? एक किसान को अपने खेत के लिए सबसे ज़्यादा क्या चाहिए होता है? Answer, a farmer needs a good source of water for his fields. एक किसान को अपने ज़मीन के लिए सबसे ज़्यादा पानी का एक अच्छा सोर्स चाहिए होता है। Second, where was the well situated? वो कुआँ कहाँ पर था? Answer, the well was situated outside the boundary of Qasim's field. Qasim के खेत के बाउंड्री के थोड़ा सा बाहर वो कुआँ था। Third, what did Ahmed tell Qasim when he dug a channel and began to draw water? Ahmed ने कासिम से क्या कहा जब उसने चैनल खोद कर वहाँ से पानी लेना चाहा उस कुएँ से? Answer, when Qasim dug a channel and began to draw water, Ahmed told him that he had sold him the well but not the water in it. He said that the water still belonged to him and Qasim could not use it unless he paid for it separately every day. तो जब कासिम ने वो चैनल खोद कर वहाँ से पानी लेने की कोशिश की तो अहमद ने उससे कहा कि मैंने तुमको सिर्फ कुआँ बेचा हूँ, कुएँ के अंदर का पानी नहीं बेचा। अगर तुमको पानी इस्तेमाल करना है तो तुमको मुझे अलग से हर रोज़ पैसे देने पड़ेंगे। Question fourth, what did the जज टेल अहमद? जज ने, काजी ने अहमद से क्या कहा? Answer, the जज told Ahmed that he had no right to keep his belongings in Qasim's property. He told Ahmed to remove his belongings immediately or pay a daily rent to Qasim. तो जज ने अहमद से कहा कि तु-, तुम्हारा सामान तुमको अहमद के कुएँ में रखने की कोई भी इजाज़त नहीं है, तो अगर तुम तुम्हारा सामान वहाँ रखोगे तो तुमको उसको भाड़ा देना पड़ेगा हर रोज़ का। Question fifth, how do we come to know that Qasim was a generous man? हमको कैसे पता चलता है कि कासिम बहुत ही दयावान आदमी था? Answer, we come to know that Qasim was a generous man because he did not ask Ahmed to pay rent for the water in his well. तो हमको पता चलता है कि कासिम बहुत दयावान था इसलिए कि उसने अहमद से उस कुएँ में अपने पानी रखने के लिए कोई रेंट, कोई भाड़ा नहीं मांगा।
Question third, find the meaning of the following phrases and use them in your own sentences. ये जो फ्रेजेस है इनका मीनिंग लिखना है और फिर उसको अपने खुद के सेंटेंस में यूज़ भी करना है। फर्स्ट, अगेन एंड अगेन। तो अगेन एंड अगेन का मीनिंग होता है रिपीटेडली, बार बार। Our teacher was angry because we made the same mistake again and again. तो क्या सेंटेंस लिख, लिख सकते हैं हम लोग? हमारी टीचर हम पे बहुत गुस्सा हो गई क्योंकि हम उसी मिस्टेक को बार बार दोहरा रहे थे। Second, thought over. Thought over का मीनिंग होता है कंसिडर्ड, उसके बारे में सोचना। I thought over the idea given by my friend. तो मेरे दोस्त ने जो आइडिया दिया था उसके बारे में मैंने सोचा, कंसिडर किया उसको। Third, in his mind's eye, यानी इन हिज इमेजिनेशन, अपनी कल्पना में, अपने ख्यालात में। He was looking at his house in his mind's eyes. वो अपने घर को देख रहा था अपने ख्यालों में। Fourth, in store for, about to happen. In store for, आगे क्या होने वाला है उसके साथ में। He had no idea what was in store for him. उसे कुछ भी आइडिया नहीं था कि उसके साथ क्या होने वाला है। Fifth, his her heart sank. Heart sank का मीनिंग क्या है? फेल्ट सडन सैडनेस, बहुत ही अचानक बहुत दुख हो जाना। His heart sank on hearing the bad news. तो बुरी खबर सुन के अचानक उसके दिल में बहुत सैडनेस, बहुत उदासी हो गई। सिक्स्थ, हार्ट ऑफ हार्ट्स, यानी इनर मोस्ट फीलिंग, दिल के अंदर के दिल की feeling. She knew in her heart of hearts that something was wrong. तो उसे अपने दिल ही दिल में ये पता लग गया था कि कुछ ना कुछ बहुत गलत हुआ है। तो यहाँ ये Question Answers ख़त्म हो गए बच्चों। इसको अच्छे से अपने बुक्स में लिख लो। नेक्स्ट वीडियो तक बाय बाय।